Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. So आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बिरला टायर्स कंपनी के मार्केट में क्वार्टरली वन रिजल्ट जो है यहाँ पर आ चुके हैं। सो इस रिजल्ट्स के चलते हुए आपको इस शेयर के अंदर किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है और लॉन्ग टर्म विजन में आपको बिरला टायर्स लिमिटेड कंपनी के अंदर निवेश करना है या नहीं करना है, तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं इसी वीडियो के अंदर। सो आप वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा और उसके साथ साथ में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Dailystock को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सो लेट्स बिगिन. तो सबसे पहले जो कंपनी का यहाँ पर रेवेन्यू है वो आप देख सकते हो कि पिछले क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू था 21 करोड़ रुपीस का, जो कि इस क्वार्टर में गिरकर हो चुका है 2.89 करोड़ रुपीस। सो यहाँ पर आपको जो कंपनी के क्वार्टरली जो कंपनी के रेवेन्यू उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आपको फॉल देखने को मिला है। अगर मैं यहाँ पर कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी की बात करूँ तो पिछले क्वार्टर में कंपनी ने 50 करोड़ रुपीज़ का लॉस जनरेट किया था, जो कि इस क्वार्टर में और ज़्यादा बढ़कर हो चुका है यहाँ पर 60 करोड़ रुपीज़ का कंपनी ने लॉस जनरेट किया है। सो क्वार्टरली बेस के हिसाब से यहाँ पर अगर हम बात करें तो कंपनी के रिजल्ट्स काफ़ी खराब आए हैं, तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा सा फॉल आपको शेयर के प्राइस के अंदर ज़रूर देखने को मिलेगा। कंपनी का जो रेवेन्यू है जो पिछले एक साल था 28 करोड़ रुपीस का, जो कि इस बार हो चुका है 2.89 crore rupees. Year on year basis के हिसाब से भी कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी नेगेटिव यहाँ पर साबित होते हुए आपको देखने को मिल रहा है। एज वेल एज जो कंपनी का लॉस जो पिछले साल था 88 करोड़ रुपीस का, जो कि इस बार हो चुका है 60 करोड़ रुपीस। तो कंपनी रिजल्ट इतने ज़्यादा अच्छे भी नहीं और मेरे हिसाब से एक अच्छा सा रिकमेंडेशन टर्न अराउंड का जो रिकमेंडेशन रहेगा वो भी अब यहाँ पर हमें साबित होते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। मार्केट कैपिटलाइजेशन इस कंपनी का 384.99 करोड़ का मार्केट कैप है। फेस वैल्यू शेयर की टेन रुपीज़, बीटा है इसका 0.96, जो कि आपको इंडिकेट करता है कि अगर इंडाइसिस के अंदर अगर आपको वन परसेंट का मोमेंटम देखने को मिलता है तो इस शेयर के अंदर भी आपको ऑन एवरेज बेसिस पर 0.96% का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। करंटली इंडस्ट्री का प्राइस टू अर्निंग चल रहा है 27.46 के नियर बाय। बुक वैल्यू भी है इसकी जो है वो minus is minus thirty nine point sixty seven rupees. So company के जो भी फंडामेंटल्स है काफ़ी नेगेटिव यहाँ पर आपको साबित होते हुए देखने को मिल रहे हैं। कंपनी की अगर मैं यहाँ पर परफॉर्मेंस के बारे में बात, बात कर लूँ तो कंपनी की टॉप लाइन जो है दैट इज ट्वेंटी ट्वेंटी को अगर हम ट्वेंटी ट्वेंटी वन से कंपेयर भी करते हैं तो कंपनी की top line as well as bottom line के अंदर यहाँ पर आपको बहुत ही भारी भरकम का यहाँ पर आपको फॉल जरूर देखने को मिल रहा है। जो कंपनी का रेवेन्यू ट्वेंटी ट्वेंटी में इतना अच्छा खासा हुआ था, बट उसके साथ में भी कंपनी के जो लॉस हुआ वो काफ़ी ज़्यादा हुआ, तो उसके कारण आपको शेयर की जो प्राइस है उसमें भी आपको यहाँ पर क्लियर इंडिकेशन देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो 2021 में जो कंपनी का रेवेन्यू हुआ है उसमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आपको फॉल देखने को मिला है। एज वेल एज जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी है वो तो आपको देखने को मिल ही नहीं रही है। So as on the fact मेरे हिसाब से आपको इस इस कंपनी में निवेश करने के लिए रुकना चाहिए, जस्ट बिकॉज आपको निवेश कब करना है मेरे हिसाब से एक अच्छा सा टर्न अराउंड आपको जब देखने को मिलेगा तब कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट होंगे वो ज़्यादा पॉजिटिव होंगे, तब आपको निवेश करना है। ऑल्सो अगर हम इस शेयर का जो फाइव ईयर हाई प्राइस भी देख लेते हैं तो बहुत ही अच्छी खासी वॉलेटिलिटी के साथ इसने Daily five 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 percent upside momentum के साथ साथ उसने nearly fifty three point one rupees का इसने हाई भी बनाया था। बट करंटली आप देख सकते हो कि twenty six point sixty five के आसपास करंटली ये शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहा है। सो अगर इस शेयर में भारी भरकम अगर गिरावट आती है और अगर आपको ट्रस्ट हो कि ये कंपनी के अंदर एक अच्छी खासी रिकवरी आपको इन फ्यूचर देखने को मिल सकती है, तभी आपको इस कंपनी में 21 या फिर 22 के प्राइस बैंड के अंदर आपको निवेश करना चाहिए। सो होप करता हूँ कि आपको बिरला टायर्स लिमिटेड कंपनी जो मार्केट में जो क्वार्टरली वन रिजल्ट आया है वो आपको अच्छे से पता चल गए होंगे और उसके ऊपर ऐसे इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू आपको क्या करना है वो भी आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.